स्वागत है आप सबका scoreautomobile यूट्यूब चैनल पे। आज हम पढ़ने वाले sliding mesh gearbox, ठीक है। तो ये वाला शाफ्ट है, ये वाला शाफ्ट, उसको हम बोलते हैं स्प्लाइंड मेन शाफ्ट। स्प्लाइंड का मतलब है कि जो भी गियर्स मेन शाफ्ट पे है वो फ्री है स्लाइड होने के लिए, यहाँ पे या फिर यहाँ पे, ठीक है, ये डायरेक्शन में। एंड इसको हम आउटपुट शाफ्ट भी बोलते हैं। सारी गियर्स मेन शाफ्ट पे स्लाइड होती है, इसके लिए इसको बोलते हैं sliding mesh gearbox. ये वाला जो शाफ्ट है that is known as lay shaft और काउंटर शाफ्ट। यहाँ पे जो भी गियर्स है वो सारी फिक्स्ड है एंड ऑल the time वो रोटेट हो रहे, होती रहती है जब इंजन रनिंग होता है एंड क्लच एंगेज होता है। ये वाली गियर को हम बोलेंगे फर्स्ट एंड reverse gear, ये वाला second and high speed gear, ये वाला क्लच गियर और ये शाफ्ट को बोलेंगे क्लच शाफ्ट। तो जो भी पावर इंजन से बनेगा वो आएगा क्लच शाफ्ट में, क्लच शाफ्ट से फिर आएगा क्लच गियर। अब इसका वर्किंग की ओर बढ़ते हैं। अब हमें ये फर्स्ट गियर को एंगेज करना है, तो क्या होगा, फर्स्ट गियर को एंगेज करना है तो ये जो डी गियर है वो यहाँ पे स्लाइड होगा, तो उससे क्या होगा, सी एंड डी मेश में आ जाएंगे। तो पावर कैसे फ्लो होगा, यहां से यहां से इस तरह फ्लो होगा, ठीक है। चेक कीजिए यहाँ पे, ये चेक कीजिए। अब हमें सेकेंड गियर को एंगेज करना है, तो सेकेंड गियर को एंगेज करने के लिए क्या करेंगे, ये एफ गियर है वो इस तरह स्लाइड होगा, तो किसके मेश में आ जाएगा, एफ एंड ई। तो पावर कैसे फ्लो होगा, यहां से ई, ई से एफ एंड ये आउटपुट शाफ्ट। चेक कीजिए यहाँ पे, चेक कीजिए। अब हमें हाई गियर को एंगेज करना है, मतलब हाई स्पीड गियर को एंगेज करना है। तो हाई स्पीड गियर को कैसे एंगेज करेंगे, ये एफ गियर है वो यहाँ पे स्लाइड होगा, तो किसके मेश में आ जाएगा, एफ एंड ए के मेश में आ जाएगा। तो पावर कैसे फ्लो होगा, डायरेक्ट फ्लो होगा, ठीक है। चेक कीजिए यहाँ पे चेक। अब हमें reverse gear को एंगेज करना है, तो reverse gear को हम कैसे एंगेज करेंगे, ये जो डी गियर है वो यहाँ पे स्लाइड होगा, तो डी एंड जी मेश में आ जाएंगे। तो पावर कैसे फ्लो होगा, यहां से इस तरह फ्लो होगा, ठीक है। चेक कीजिए, चेक कीजिए, क्लियर। अब sliding mesh gearbox के एडवांटेज, डिसएडवांटेज एंड एप्लीकेशन पढ़ते हैं। तो एडवांटेज में क्या है, less vibration and noise as compare to constant mesh gearbox, efficiency ज्यादा है, सिंपल मैकेनिज्म है, मैन्युफैक्चरिंग is easy. Disadvantage क्या है, ज्यादा एफर्ट लगता है, more wear and tear of gears, hence less life of gears. Application क्या है, मर्सिडीज 35 एचपी में यूज होता है। आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, साथ साथ आपके फ्रेंड के साथ, रिलेटिव के साथ जरूर शेयर कीजिए, चाहे वो नजदीक रहते हो या दूर रहते हो। कमेंट कीजिए आज का लेक्चर आपको कैसे लगा, कुछ भी डाउट हो तो भी कमेंट कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले।